तो पंडिक जी बताएंगे मकर रासी वालों के लिए ये साल कैसा रहने वाला है उनका स्वास्त पारिवारिक जीवन पढ़ाई लिखाई के लिए आज से ये वर्स उनके लिए कैसा रहने वाला जी पंडिक जी बताएंगे मकर रासी वालों के लिए वर्स बहुती अच्छा पर daratta यह तो सार्य साथी का लास्चशन चल रहा है उनको ने चीज का चनोती करना परेगा और सामना स्थकल ना परेगा यह को श्टनोती का जैसे वह सामना कर लोको कह्ते हुप मिलेगी और यह सांदार इसलिए रहने वाला है क्योंकि सनी इनके दूतिय भाव में बैठेंगे तो उनको आर्थिक द्रिष्टी से धन के आगमन का नया नया शुरत उनको मिलेगा नया अस्तर से उनका इंकम होगा और जैसे एक अस्तर से नहीं दो तीन अस्तर से उनको दो मंकारासिवाले दो जाते इसमें यात्रा भी खूब करेंगे अपने सफलता के लिए और अपने केरियर के लिए बच्चों के पढ़ायी लिखाई के लिए यह अच्छा रहेगा लेकिन थोरा सा संघर्ष दिख रहा है उनको हो सकता है थोरा सा बच्चे के परतित मने थो दिक और साधी नहीं हो रहा है तो उनको दिक्कत हो सकता है समस्य आ सकती है और केरियर के पॉइंट ऑभी से में बहुत बोला संदार रहेगा और उन्हें कोई दिक्कत नहीं आगी तो मिला जुला के यह बर्स जो है मकरासिवाले के लिए भी बहुत अच्छा रहने वाला है और उनका साधी का लाश्चरन है तो शिलिए भी वह बहुत बितने वाला है साल केरियर स्वास्त आर्थिक द्रिष्टी हर पकार से मकरासिवाले के लिए साल सुब संके दे रही है जैसा पंडित जी ने बताया मकरासिवालों के यह साल मिला जुला रहने वाला है तो हमारी दूसरी रासी है वो कुम रासी है तो पंडित जी बताएंगे कुम रासी वालों के लिए यह साल कैसा होने वाला है उनकी सिख्षा के लिहास से उनकी स्वास्त के रिहास से उनके कै तो यह वर्स उनके लिए भी अच्छा बितने वाला है स्वास्त के द्रिष्टी से उतार चुड़ा बना रहेगा उनको जो है खान पान का बेतर ध्यान देना है नहीं तो स्वास्त में भी गरवरी आ सकती है इसकीन डीजी योगरा का भी समस्य उनको दिखाई दे रहा है जो हो सकता है इसलिए उनको सब्धान रहना चाहिए और अप्रील के बाद जदी वह मेहनत करते हैं तो उनको सफलता भी मिल सकता है और जून से नॉमबर का महिना जो है वह खास उस टाइम उनको विशेश दियान देना चाहिए केरियर के पॉइंट वह भी उसे चुनोति पूर्ण रहेगा उनको थोरा सा प्रमोशन में लेट होगी धेर्च रखना है लेकिन प्रमोशन होगी निष्चित जैसे आप सोचते हैं जदी आपका जून में होगा जून में और अगस्त तो आप बहुत ही तरक्की होगा लेकिन यह बर्स चोनवती पूर्ण रहेगा प्रवारिक जीवन का जहां तक बात है तो प्रवारिक जीवन भी मिला जुला का अच्छा रहेगा उसमें कोई दिक्कत नहीं होगी आपका बच्चे और के लिए उसमें अच्छे रहेगा